केटू प्लान के तहट अमरितपाल सिंग को लाया जाता है दुबई से जहां पर एक ट्रक ड्राइवर है किसी रिष्टदार की कंपणी में काम करता है। दुबई में इसकी मीटिंग करवाई जो राडिकलाइस्ट खालिस्तानी से हैं। और ISI ने अमरितपाल सिंग को वहाँ पर ग्रूम करना शुरू करा। पाकिस्तान को इसलिए जरूरत है क्योंकि पाकिस्तान भारत से एक कन्वेंशनल वार्ड नहीं लड़ सकता। ना पाकिस्तान के पास हिम्मत है, ना पाकिस्तान के पास जजबा है, ना पाकिस्तान के पास ऐसे है, ये खुद नहीं लड़ते है क्योंकि खुद उनको कौम को लूटना है, तो इनको अमरिक पाल सिंग यासे टटू चाहिए जो इनका काम करेंगेंदा, नार्को टेररिज्म पाकिस्तान ने कश्मीरियों को और यहां पर पंजाबियों को बर्बाद कर दिया उनको ड्रग्स लेड़े के वीडियो तो आज हम मेजर सब की वीडियो पे मिक्स एक्षन देखने जा रहे हैं और जो अमरिक पाल सिंग है उसकी मेजर सबाज जबर्जस क्लास लेने वाल है ज जो दंगे फसारी है जो खालिस्तानी मोमेंट वो चला रहा है उट पे मेजर सबाट करने वाला है जो शुरू करते हैं इसका मिक्स एक्षन जैन दोस्तों मैं हूँ मेजर गौरवारिया और आप देखरें दिचारक्या डायलोग्स इस वीडियो को लाइक करिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिया बल आइकन दबाना बिलकुल दोस्तों हम चलते हैं पंजाब और आप सब को पता है कि अमरित पाल सिंग को लेके व हो भाग रहा है पंजाब पुलिस उसको अभी तक नहीं पकड़ पाई तो इसमें आज़णाला के पूलिस टेशिन पर अटेक करा और इसके उपर के डैपिंग का केस है, दुनिया भरके इसके उपर केसे हैं, हेट स्पीच के केस हैं ये सब लेकिन जो आपको नहीं बता रहा है वो ये नहीं बता रहा है कि इसकी जड़ें कहा तक जाती है और इसका समाधान क्या है तो आज जड़ों के बारे में बात करेंगे और दोस्तों समाधान के बात करेंगे अमरित पाल सिंग का ये मामला है आप सबको पता दुबाई में ट्रक चलाता था छह महने पहले ये बंदा जो क्लीन शेविन सिख था इसके लंबे बाल नहीं थे इसके बहुत कम दाड़ी थी इसने बालवाल अपने बिलकुल हीरो टाइप इसने कटवा रखे थे ये बंदा जो है ये आता है पज़ाब ठीक है ये पज़ाब आता है और वारिस पंज़ाब दे दीप सिद्धु आपको याद होगा small time actor जो accident में मारा गया था दीप सिद्दू ने एक separatist organization शुरू करी वारिस पंजाब दे सबसे बड़ी बात यह है कि उसको चलने क्यों दिया वारिस पंजाब दे खुले में पैसा एकटा करते थे खुले में speeches देते थे खुले में खालिस्तान प्रोपोगेट करते थे और यही चीज़ कई बार indirectly और directly देखो indirectly भी होता है सिद्धू मुसेवाला ने भी करी है अब कई लोग गुसा हो जाएंगे जो fans है आप गुसा हो ना हो वो आपकी मर्जी है सच है मेरा काम है सच बोलना और सच सुनने की आदट डाल लो क्योंकि यहाँ पे मेजर सच ही बोलेगा बल्कु सही ये इतने बड़े क्यों बन गए भिंडरा वाला इतना बड़ा क्यों बन गया बनने दिया क्यों भिंडरा वाला इतना बड़ा बन गया इसलिए बन गया क्योंकि उसको पाला गया एक GBS सिद्धू साब है Special Secretary Raw जो हमारी External Intelligence Agency है उसके Special Secretary हुआ करते थे एक टाइम पर बड़े Senior IPS Officer है जिन्होंने अपनी जिन्दगी 20-25 साल उन्होंने Raw को दिये उन्होंने एक किताब लिखी है कि खालिस्तान का मामला उसमें पाकिस्तान बाद में आया पाकिस्तान ने फाइदा उठाया पाकिस्तान ने उसका फाइदा उठाया लेकिन उसके बीच किसमें बोई बीच दिल्ली से बोई गए थे बीच दिल्ली से बोई गए थे और funding करी गई थी भेंडरा वाले को पैदा करा उसी तरीके से अमरित पाल सिंग को कौन पैदा कर रहा है इसकी जणा कहा है यह पाकिस्तान का K2 प्लान क्या है भाई K2 प्लान सिंपल है K2 K2 यानि की जो one of the highest peaks in the world आ मांटन पीक्स वो भी है जिसको Godwin Austin भी कहते है और K2 यानि की के कश्मीर के खालिस्तान यह पाकिस्तान का reference है K2 प्लान के तहट अमरित पाल सिंग को लाया जाता है दुबई से जहां पर यह ट्रॉक ड्राइवर है किसी रिश्टदार की कंपनी में काम करता है उसको लाया जाता है और अचानक यह बंदा जिसको कोई नहीं जानता जिसको कोई नहीं जानता दीप सिदूद था वारिस पंजाब था वो तो एक्टर था उसको दस लोग पैचानते थे इसको कोई जानता है वो फिर भी आक्टर था तो वो तो स्क्रीन पे आता था इसको तो कोई नहीं जानता था एक unknown quantity को पाकिस्तानी intelligence ने catch करा वहाँ पे दुबई में इसकी meeting करवाई जो radicalized खालिस्तानी स्थ है और ISI ने अमरिकपाल सिंग को वहाँ पे groom करना शुबू करा इसकी ideological indoctrination जो थी इसको ये बताया गया कि भारत बुरा है इसको ये बताया गया कि भारत बहुत जुल्म कर रहा है सिक्खों पे इसको ये बताया गया कि भारत ने ये करा वो करा दुनिया भर की चीज़ें जो ड्रामा था इसको पूरी जोटी जोटी चीज़ें इसकी दिमाग में देखिए ऐसा है ये कर क्यों रहा है पाकिस्तान दो तीन कारणा है मैंने बोला था है पहले जणों पर जाते हैं फिर सलूशन पर जाएंगे पाकिस्तान को इसलिए ज़रूरत है क्योंकि पाकिस्तान भारत से एक कन्वेंशनल वर्फ नहीं लड़ सकता ना पाकिस्तान के पास हिम्मत है, ना पाकिस्तान के पास जजबा है, ना पाकिस्तान के पास पैसे है, और लड़ाई लड़ने के लिए तीनों चीज़ हैं चाहिए, पाकिस्तान नी लड़ने के लिए उसके जर्नेल, अभी मैंने आपको नहीं बताया ता दो तीन दिन पहले, वो 40-45,000 एकड़ जमीन पंजाब में उन्होंने हड़प ली पाकिस्तानी आर्मी ने बोला कि हम कहती बाली करेंगे ये तो उनके फौज के हाल है ये आपको लगता है फौज लड़ने वाली है जनेरल बाजवा, 1200 करोड की संपत्ती, ये फौज लड़ने वाली है जनेरल आसन सलीम बाजवा, लेफटिनन जनरल 150 ऐ 125 कुछ पापा जून के पिड़जा, ये फौज रड़ने वाली है जनरल बाजवा जो की आर्मी चीफ जिसके बारे मैं मैंने बोला बारा सो करोड की संपत्ती है वो जब से रिटायर हुआ है पाकिस्तान में है यह नहीं हो कभी लंडन, कभी दुबई, कभी यहां, कभी वहां पाकिस्तान में उसकी शकल नहीं दिखाई देती यह लडने वाली फौज है, परवेज मुशरफ जिसकी डेथ हो गई वो विदेश में ही मर गया, वापस आया है नहीं यह लडने वाली फौज होती है, जनरल अश्वाक परवेज क्यानी फॉर्मर चीफ अफ आमी स्टाफ अफ पाकिस्तान आर्मी उस्ट्रिलिया में बैठा है वहाँ पे, उस्ट्रिलिया में बैठा है, एक उसने टापू खरीद लिया एक जजीरा खरीद लिया, एक आईलेंड खरीद लिया उसने यह अयाशी की सिंदगी जीर, यह लडने वाली फौज है आप बताईए जेनरल रहील शरीफ जेनरल रहील शरीफ चीफ अवामी स्टाफ, फॉर्मर जो साओधी रेवे में नौकरी कर रहा है अपने मुल्क पे उप कदम रखना ठीक नी समझता ये लड़ने वाली फॉज है मैंने आपको दसीं एजमपल मैपको और दे सकता हूँ इनके फॉज के जर्नेलों के करॉप्शन ठीक है? और इसलिए ये खुद नहीं लड़ते क्योंकि खुद उनको कौम को लूटना है तो इनको अमरिक पाल सिंग जैसे टटू चाहिए जो इनका काम करें गंदा ओ मर्द के बच्चे है तो खुद आके लड़ो यार वो काम नहीं करना है उनोंने जिहाद करेगा गरीब का बच्चा इनका लड़का जाएगा आक्सफ़र्ड पढ़ने के लिए तो पाकिस्तान में ये चीज़ क्लियर और कई बार डिसकस भी कर चुके अब इतकी जड़े पाकिस्तान ने बोला कि भई इसको लॉंच करो इसको पैसे वैसे दिए इसकी फंडिंग दी इन लोगों ने क्या कर रखा है कि जो गुर्दवारा साहब है ना फॉरन कंट्रीज में आपके लंडन में आपके कैनडा में यूएस में कई जगे जो पवत्र पावन जगे है जो भगवान का घार है उसको कर्रप्ट कर दिया इन लोगों ने वहाँ पे इन लोगों के डोनेशन बॉक्से में मोटा मोटा पैसा डलता है इस पैसे से फंडिंग होती है नार्को टेर्रिजम नार्को टेर्रिजम यानि कि ड्रग्स के पैसे से इसकी फंडिंग होती है पूरे खालिस्तान की मुवम्मेंट की और उसी प्लान के तहट अमरिकपाल सिंग को दुबई से वापिस इंडिया लाया गया और यहां पे आके इसको छोड़ दिया गया है इसका परचार करा खुब करोणों रुपे डाले इसकी पूरी फॉज बनाएगे वनना एक ट्रक ड्राइवर की क्या हैसियत है भई आप एक बाद बताईए एक अंजान बंदा खुच सोची है ज़रा जो मीडिया कह रही है आपको न उसको दो बिनेट के लिए छोड़ दिजए मारिये गोली डाज नाट मैटर जाने दोस्तों एक ट्रक ड्राइवर ठीक है एक ट्रक ड्राइवर दुबई से आता है जिसको कोई नहीं जानता और अचानक हर एक मीडिया वाला उसके मुझे अंदर माइक डलने को तयार है कि अमरित पाल सिंग जी आप एक तो मीडिया भी ऐसी है ना मीडिया भी ऐसी है कि फाल्तु की बगपास ज़रूर उनको करनी है अपने न्यूस बैट्स के लिए हां बताईएं अमरितcem जी आप क्या समझते हैं हम थो भारत के समविधहन को मानतेगह अमरितप adviser मार अच्हे जूते इसको कीच-कीच के भारत के समविधहन को नहीं मानता तू कों है और भारत का संविधान के लिए ना फिर कुछ और करना पड़ेगा इसको तब यह मानेगा भारत का संविधान यह जो अमरित पाल सेंगे ना यह सांप है यह आपने आपको सर्दार कहता है सर्दार जैसे अरकते नहीं इसकी नहीं तो फॉज में था मैं देख चुका हूँ हमने तो नहीं देखा हमने आज तक नहीं देखा मैं आज तक नहीं देखा मैं आज तक नहीं देखा मैं आपको यह बोली नहीं सकता कि वो सिख है जिसके सामने परेशानी आई वो भाग गया यह पहला आदमी यह खोटा सिख का है यह सर्दार रही नहीं तो यह खोटा सिख नहीं है, यह कप्टी भी है, यह चोर उचक्का भी है, इसके अलावा इसने क्या करा, देखो, अब जब पुलिस आई, यह भग गया, ठीक है, तो यह ISI का एक महरा है, जो पंजाब में दुबारा जहर फेला रहा है, मैं एक और आपको बता देता हूँ, सिमिलरिटी, में इंडिया की maximum drug problems है, आपने तो उड़ता पंजाब पिक्चर देख लिए, इसलिए आपको पता लग गया, कि पंजाब में drug problem है, उसके पहले लोगों को पता ही नहीं तो बाहर वाले थे, जो South India के थे, या North India के थे, East और West के थे, Central, कहीं के भी थे, उनको यहीं नहीं पता भेंकर drug problem है, कि लोग उसके बारे में बात करना है, मैं तो जाता रहता हूँ इसलिए मुझे पता है, सच्चा ही जमीन पे क्या है, पाकिस्तान ने कश्मीरियों को और यहां पर पंजाबियों को बरबात कर दिया, उनको drugs दे लेके, and all this is narco-terrorism, यह सरथपार से आते हैं drugs, यह कभी drone में डालते हैं, drug, कभी ऐसे, कभी वैसे, कभी सोरंग बना के, किसी तरीके से, आप 100 परते हैं तो भी रोक सकते, वो 100 बार भेजेगा, आप 90 बार रोक लो के 10 बार फिरा जाएगा इंदर, that is what they are depending on, और एक बार आपने ecosystem create कर लिया, एक बार आपने पूरे drug addict की, आ कि जमीन बेचनी पड़े, अपने तन बदन के कपड़े बेचने पड़े, गड़े बेचनी पड़े, और वहां से फंड रहां होती है, अब मैं बताता हूं उसका, ज्यादा समयना लेते हुए आपका, let's come to the point, पहली बात तो यह मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि इंडियन गवर्मेंट क्यों अलाओ करती है ऐसे लोगों को जिनके बारे में पता चलो इसके बारे में नहीं पता था है unknown quantity था या गया बापिस सबसे पहले जितने भी खालिस्तानी है यही गलती हमने करी जब यह कश्मीरी रेडिकल जाके तुर्की में रहते थे वहां से जाके इंटरनेट पे जहर उगलते थे और यहां पे आके अपना आराम से कश्मीर में गर्भियों में आए अपना टाइम वाइं बिताया फिर वापिस तोटी चले गए जहर उगलने के लिए इतनी डेमोकरसी भी ठीक नहीं है बॉस यह खा जाएगी देश को इतनी डेमोकरसी इसाब जूते के यह आ रहे हैं अब नहीं चलेगा ठीक है पकड़के इनको लगाओ डंडा चार चार जहंद बोलेंगे यह और जन्मन गन भी घाएंगे ख़ड़े होके हैं वो तो हम बड इकलेयर वारिस पंजाब दे अटर्रिस्ट ऑगनेज़शन जो भी इसके साथ कनेक्टेड है सब को जेल में डालो टर्रिसम के चार्ज लगाओ जिंदगी भर तक अपनी एडियां घिसते रहे हैं कोट कचरी में घिसते रहें कोट कचरी में लेट इस बी लेसन टू एवरी अगर तुम जाते हो तो फिर देखना तुम उड़्टा लटका के पीटेंगे बिलकुँ सभी बाट है तुमारी पुछतें जो है न वो याद रखेंगी कि तुमने क्या काम करा है तीसरी चीज़ मैं आपको बता दू जो स्टेट पोलीस है को मैं पंजाब पोलीस की न प्र I don't want to make a political comment here, लेकिन सच बात यह है कि कोई भी स्टेट पुलीस, कोई घी स्टेट पुलीस हो, वो पंजाब की हो, राजस्थान की हो, मदप्रदेश की हो, उतरप्रदेश की हो, सौथ इंडिया की हो, नॉर्थ इंडिया की हो, एनिवेर इंडिया, यह अंग्रेजों के टाइम से चलता आ रहा है, जहां पे जो पुलीस थी, डाट वस इंस्ट्रुमें आज भी पुलीस में, मैं आपको एक बात सची बात बता रहा हूँ, 1861, 1861 की पुलीस आक्ट है जो आज भी चल रही है, हम लोग 2023 में बैठे हैं, मार्च में, पुलीस को कंट्रोल करना चाहता है, अपने काईडे के लिए, और पंजाब पुलीस अगर लिडर्शिप ठीक मिले, तो पंजाब पुलीस कमाल कर सकती है, यह कमाल कर चुकिये कई बार पहले भई, यह को नई बार थोड़ना बता रहा हूँ मैं आपको, कि पंजाब पुलिस कमाल कर देगी तो तो नहीं वो कर चुके हैं कई बार लेकिन इस अंडर दे स्टेट गवर्मेंट मैं एक बाद बता हूँ एक फिल्म है खाकी आप देखिएगा उसमें अमिताब बच्चन का एक डायलोग है बड़ा प्यारा He plays a policeman And he says कि अगर पुलिस चाहे ये पिक्चर का डायलोग है बिल्कुल सही है बिल्कुल सही डायलोग है ये मैं जानता हूँ अगर पुलिस चाहे तो मंदर के आगे से चपल चोरी नहीं हो सकती अगर पुलिस चाहे तो मंदर के आगे से चपल चोरी नहीं हो सकती कि बॉस इसको छेड़ा मत एक माहौल बना के रखो कि इसको पकड़ रहे हैं पकड़ रहे हैं लेकिन उसको पकड़ा ने क्यों नहीं पकड़ा भी तक पूछा चाहता हूं यंजो आपकरिखी एक सब्सक्राइब शर्भालस इन लेकिन अंचाप पूलीस के जो ऊफसर थे उनको उतना तना थे न लोगों लगाएड चाहिए जब कि उन लोगों ने पूरी पंजाब की सफाही कर दी ती यह बबर खाल सा थी एव वर टांग दिया था इन लोगोंने इसी पंजब पुलिस ने खदर के मारा था खालिस्थानियों को लेकिन खुद जो एंटीनेशनल ए возможность थे जिन्हों ने हमारे courts का इस्तिमाल करा हमारे constitution का इस्तिमाल करा इन लोगों ने इतना ज़दा harass करा कि पंजब पुलिस के officers some of them were forced to commit suicide उन्होंने आत्मात्य कर ली वाँ, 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 आप लोगों को ये बात पता होने चाहिए दोस्तों, मैं आपको सिर्फ एक बात और बताना चाहता हूं ठीक है, ये अगर बढ़ता है हम रित्पाल सिंग बढ़ा होता है, तो हमारी गलती है क्योंकि इसको बढ़ा बनने दिया पंजाब गवर्मेंट क्या सोच रही थी यार इसको अगर पकड़ लेंगे तो हमारे कितने वोट जाएंगे जरा गिनना भाई साब तो बढ़ी खाता बना रहा है अच्छे इतले वोट चले जाएंगे, थोड़ा सौर रट, चलने तो कोई बात नहीं बाई साब साब सांप को दूद पिला रहे हो सांप को दूद पिला रहे हो, डोंट गो बैक तो दी 80s वो असीक दशक सबसे काला दशक था पंजाब की हिस्ट्री में औरंगज़ब के साशन के बाद सबसे काला दशक था It was the worst period after औरंगज़ब विच पंजाब सीब, इतना bloodshed, इतना खून खराबा, हजारों की तादात में ऐसे कई लोग हैं, कई सौ की तादात में जनका पता ही निनकी बोडी इस कहा पे हैं, कौन से खेत की नीचे, कौन से पता नी, कुएं के अंदर डाल दी, कौन से खेत की नीचे बोडी देवा दी, किसी को पता ही न लगा इस तक, पंजाब में इतने बुरिम देखे, वही अमरितपाल सिंग, आईएसाई की शेह लेकर, आईएसाई का पैसा लेकर, वही काले दिन वापिस पंजाब में लाना चाहता है, इसको तो पकड़ो, मैं बता रहा हूँ आपको, सबसे पहले लाओ, CRPF को वहाँ पर, सबसे पहले लाओ, CRPF का मासिफ डिप्लॉयमेंट करो वहाँ पर, इसको पकड़ो, CRPF मार मार के इस सकता है, मैं पंजाब पुलीस की बात नहीं कह रहा, विकास पंजाब पुलीस I really respect and I salute पंजाब पुलीस, लेकिन इकके दुक्के, bad apples are everywhere, ठीक हा, black sheep are everywhere, हर जगे मिल जाती है, हर एक organization में आपको, एक दो ऐसे लोग मिल जाएंगे, जो गलत काम करने को तयार हो जाते हैं, कोई पे ना वो culture समझता हो, अमरितपाल सेंग, ना उनकी language समझता हो, ना उनका खाना समझता हो, and he should be absolutely out of contact with everybody, in complete 100% isolation, अमरितपाल कहाँ गया, किसी को पता है, या डालिया मनीपूर, नागलाएंड मिजोराम के किसी jail में, तूर, eyes all long talai, contact कि कहीं पे, ऐसे दूर जगे, जहांब नेटवर्क ही ने मिले फोन का, और वहां पे रहे वो, under the watchful eyes of the CRPF, तब पटा चलेगा उनको, और जो वारिस पंजाब के जितने भी हैं, सब की ओपर, जैसे करा था ना, NIA ने क्रेकडाउन, पूरी हुरियत गायब कर दी थी रातो रात, वही वारिस पंजाब के साथ करना ठीक है, मैं आपको सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ, यह फिर खालिस्तानी है, ठीक है, यह खालिस्तानी जैनवा नहीं है, इनसान नहीं नहीं है, यह हिंदूओं और सिखों के बीच मां फरक डालने की कोशिश कर रहे हैं, यह मैंने पहले भी आपसे अपील करी थी, मैं उयस में, जो मंदिरों को, किड़किया तोड़ दी है, आप स्प्रेय पेंट कर दी है, और UTCD बात कर दी हैं, क्यों कर रहा हैं यह बढ़का can आपको पता होना चाहिए हैं, यह इसलिए कर रहे हैं, क् mutually अपक। पता है क्या डूरत हैं, यह नहीं कर रहे हैं, यह नहीं कर र ये इन जानवरों का प्लान है ठीक है आप इंसान है ये जानवर है और ऐसा कभी नहीं हो इतिहास में कि किसी जानवर ने इनसान को बेकूब बना दिया हो आप इनके प्लान में फसना मत और हरे गुर्द्वारस आपको वही इज़त देनी है जो आप मंदिर को देते हो वही इज़त देनी है जो आप मंदिर को देते हो तभी इन खालिस्तानी को मुँपे जूते पढ़ेंगे इसको पजाबियों कहते हैं चितर भेगा-भेगा के डिव इक्वल इंपॉर्टन्ट जैसे आप रमायन को, महाभारत को importance देते हैं, वैसी आप गुरु ग्रान साथ जी को भी उतना ही importance दें, जैसे आप गुर्दारा साथ को importance देते हैं, वैसी जैसे आप मंदिल को देते हैं, यह होगा खालिस्तानियों के मुँपे थपड़, या फिर जूता और अमरितपाल सिंग इसको डालो जेल में और इसको अब्बू है ना, पाकिस्तान में ठीक है, उनको तो अलग से टाइट करेंगे कभी और, लेकिन सबसे पहले इसमें नकेल कसना बहुत ज़रूरी है, यह साप का बच्चा मैं बतानों सफुला है, यह कल अजगर बनेगा, पूरे पंजाब को नसेगा, इस प्रॉब्लम को जड़ से खतन दरने की बहुत ज़रूरत है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो, सबसे पहले तो मैं आप सबसे पोछना चाहता हूँ, आप हमें कमें सेक्षन में लगके बताएं कि जो मैजर साब ने जो डोया है, अमरिद पाल सिंग को और खालिस्तानी और जो यह मुमिन चला रहा है तो आपका इसके बारे में क्या कहना है और जो इसमें बात रही यह पूरे मोमिन की और अमरिद पाल सिंग की तो मैंने भी आज तक इस आदमी का नाम नहीं सुना था कई सारे लोगों को तो इस आदमी के बार में पटा ही नहीं था लेकिन यह उनको इक ब्रेइन वास करके किसी भी ना किसी तरिके से उसको हिंदुस्तान लाया और जैसे मैजर साब बटा रहे थे यह पूरा एक प्रपगेंडा शुरू करने की साजिस थी और जो पंजब की वज़े से उसको कुछ कर नहीं पाएगा अगर उनको भी छूट मिल जाए तो जैसे मैजर साब ने कहा कि मंदिर से आगे से चपल नहीं चोड़ी हो सकती तो इनको भी इतने दिनों तक ऐसी प्रोटेक्स या हंगामा करने की इसासद नहीं मिलती अगर पोलिस को छूट मि जाती हैं सबको डंडे मार के बंद करवाने के या जेल में डाल के तो में तेसाब सही बात कर रहे थी और जो दूसरी बात उन्हों है कि अगर जेल में भी डाले इसको पकड़ के तो ऐसी जगह पे ढालो जहां पर उनसकी कोई कांटेक्ट नहीं है और वह बाहर की दुनिया से कॉंटेक्ट में ही नहीं है तो आपके क्या विचार है वो हमें कॉमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूबट है अगर वीडियो पसंद आ है तो लाइक करना में पूलिए और चानल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कुरना पी बट पूलिए